अंबाला के बराड़ा के नस्दीक गाउं अधोया में मीनी ट्रक का टायर फटने से भीशन सडक हाथसा हो गया जिसमें लगबग 18 लोग घायल हुए मिली जानकारी के नुसार ये सभी लोग माता तिरलोगपूर से दर्शन कर कैथल की ओर जा रहे थे स्बीच गाउं अधोया के नस्दीक अचानक मीनी ट्रक का टायर फट गया और ट्रक पल्टा खाकर पेड़ों के पास जागिरा इस दौरान 18 लोग घायल हो गए जिनने उपचार के लिए स्वास्तिक अंधर बराड़ा ले जाए गया इस साथ से के बारे में जानकारी देते हुए घायलों ने बताया कि वे लोग त्रिलोग पूर दर्शन कर वापिस कैथल लोट रहे थे और तभी मीनी ट्रक का टायर फट गया जिसके बाद ट्रक पल्टा और उन सभी को काफी चोटे आई इन सभी का उपचार कर रही डॉक्टर ने जानकारी देते हुए बताये कि उनके पास 18 मरीज आये थे जिनमें से 3 को फ्रेक्चर है और उन्हें उपचार के लिए रैफर किया गया है वही बाके सभी को थोड़ी चोटे आई हैं जिनका इलाज किया जा रहा है ये सभी कैथल जिले की रहने वाले हैं मौके पर पहुंचे ASI सतीश कुमार ने बताये कि डायलक सुबारा से इवेंट आया था कि जिसके बाद अपने टीम के साथ मौके पर पहुंचे और घायलों को इलाज के लिए अस्पिताल लेकर आई इनमें कई लोगों को जादा चोटे लगे हैं फिलाहाल उप्चार जारी है अंबाला से निखिल सोबित की रिपोर्ट पर पास एक एक्सिडन्ट हुआ था जिसमें से ये सर्धालू थे कुछ मातातर लोग पूरिस आ रहने वाले हैं तो एक का टेंपू का टेर फटले से काभी सारे मरीज आगे थे जिन में से अठारा मरीज टोटल आए हैं सब का इलाज हमने अपने होस्पिटल में स्यच्छी ब्रड़ा में कर दिया है मारी टीम ने तीन मरीजों को हमें फ्लक्चर का श्यक्क है उनको हायर सेंटर में सिरफ और तो पिनियन के लिए बेज रहे हैं जब ही हम बड़ा फट पहुंचे तीम के साथ हमारी और हमने इंजिवर्ट को बड़ा फट डायलेक सबारा मली उसी में गाड़ी में ही सारां को स्मिट कराया कुछ प्राइवेट विकर्स थे उन पे उनको शिफ्ट करागे बड़ा- प्राइवेट कमें चोदा पंद्रा तुसरे काफी तीन चार जड़े ज्यादा ज्यादा इंजर्ड रहे हैं